किसान भाइयों, धान की फसल में खरपतवार किसानों के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि यदि हमारे धान की फसल में खरपतवार हो जाते हैं तो ये हमारी पैदावार को लगभग 40 परसेंट तक घटा सकते हैं या कम कर सकते हैं। अर्थात मेरे कहने का मतलब है, यदि हमारे धान की फसल में खरपतवार निकल आते हैं या हो जाते हैं तो हमारे धान की जो पैदावार है वो लगभग 40 परसेंट तक कम हो जाती है। और कभी-कभी मैंने देखा है बहुत सारे किसान भाई ऐसे होते हैं कि उनकी धान की फसल में इतने ज़्यादा खरपतवार हो जाते हैं जिसे वो निकाल नहीं पाते और उनकी धान की फसल की जो पैदावार है वो काफ़ी कम रह जाती है, जिस कारण उन्हें अपने धान की फसल में काफ़ी हानि होती है, काफ़ी लॉस हो जाता है। और यदि खरपतवारों को हम हाथ से निकालना चाहें या उसे खुरपी से निकालना चाहें तो लेबर का चार्ज जो होता है वो काफ़ी महंगा पड़ता है। अर्थात जो लेबर होती है हम उसे निकलवाते हैं लेबर से तो काफ़ी महंगा पड़ जाता है। तो किसान भाइयों, आज के इस video में मैं आपको धान की फसल में लगाने के लिए एक ऐसी kharpatwar nashak दवा बताऊंगा जिसे लगाने के बाद में आपकी धान की फसल से जिद्दी से जिद्दी खरपतवार जैसे मोथा है, दूब है, सांभा है, बट है, लेदर है या मोथा खरपतवार है, ये आसानी से सूख जाएंगे और आपकी धान की फसल पर किसी प्रकार का भी प्रभाव नहीं पड़ेगा किसान भाइयों। तो इसके बारे में किसान भाइयों मैं आज आपको पूरी जानकारी दूंगा कि इस दवा का इस्तेमाल हम अपने धान की फसल में कितने दिन की अवस्था में कर सकते हैं और एक एकड़ धान की फसल के लिए हमें कितनी डोज लेनी है, कितनी मात्रा लेनी है और किस प्रकार से लगानी है। और ये दवा धान की फसल में लगने के बाद धान की फसल से खरपतवार को कितने दिन में सुखा देगी या हटा देगी। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त महिपाल सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना मनपसंद YouTube channel M S technical kheti। किसान भाइयों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप video को पहली बार देख रहे हैं या चैनल पर पहली बार आए तो आप video को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारे आने वाले ऐसे ही नए video के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। किसान भाइयों, धान की फसल में जब खरपतवार निकल आते हैं तो हमारे धान की फसल में एक तो ग्रोथ कम होती है, उसके अंदर पीलापन आ जाता है और धान की फसल में बीमारियां बहुत ज़्यादा लगती हैं, क्योंकि धान की फसल में जो खरपतवार होते हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जिससे हमारे पौधों को पूरी तरीके से हवा नहीं लगती है। दूसरा किसान भाइयों, जब हमारे धान की फसल में खरपतवार होते हैं और हम उसमें खाद वगैरह डालते हैं या फर्टिलाइजर डालते हैं या जो भी हम उसमें दवा लगाते हैं, उसकी ग्रोथ के लिए लगाते हैं, बीमारी के लिए लगाते हैं, तो उस दवा का या खाद का लगभग पचास परसेंट भाग जो होता है वो खरपतवार ले लेते हैं या खरपतवार ग्रहण कर लेते हैं, जिससे हमारे धान की फसल को केवल पचास परसेंट ही मिल पाता है। तो इससे किसान भाइयों क्या होता है, जो खरपतवार होते हैं वो भी बराबर चलते हैं और जो हमारी फसल है वो भी बराबर चलती है। अर्थात हमारी फसल खरपतवार के सामने कम हो जाती है, नीची हो जाती है या कमज़ोर पड़ जाती है, जिससे फसल में पीलापन और फसल हमारी मर जाती है। तो यदि किसान भाइयों आपके धान की फसल में खरपतवार हो चुके हैं तो आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो सबसे पहले किसान भाइयों, हम बात कर लेते हैं कि हमें अपने धान की फसल पर kharpatwar nashak का प्रयोग कब से कब तक करना चाहिए। तो धान की फसल में किसान भाइयों, खरपतवार को सुखाने के लिए आप इस दवा का प्रयोग 15 से 40 दिन की फसल पर कर सकते हैं किसान भाइयों। यानी आपकी फसल यदि 15 से 40 दिन के बीच की है तो आप कभी भी लगा सकते हैं, लेकिन 40 दिन के बाद यदि आप लगाएंगे तो आपकी फसल में ये थोड़ा झटका देगी, ये आपकी फसल की ग्रोथ को रोक देगी। तो आप कोशिश ये करें जहाँ तक भी हो सके आप अपने धान की फसल में इस दवा का प्रयोग 15 से 30 दिन तक अवश्य कर लें। यदि आप इन दिनों में इसका प्रयोग करते हैं या 15 से 30 दिन की अवस्था में इसका प्रयोग करते हैं तो आपकी धान की फसल पर ना तो कोई प्रभाव पड़ेगा और आपकी धान की फसल की ग्रोथ वो अच्छी रहेगी, यानी आपकी धान की फसल में कोई भी नुकसान नहीं होगा किसान भाइयों। तो इसके लिए किसान भैया आपको जो मार्केट से लेकर आनी है, तो किसान भाइयों यदि आपकी धान की फसल में सक्रिय पत्ती वाले खरपतवार हैं, जैसे सांबा है, दूब है, बट है, लेदर है या अन्य कोई भी सक्रिय पत्ती वाला खरपतवार है, तो इसके लिए आपको मार्केट से दवाई लेकर आनी है। आपको लेकर आनी है किसान भाइयों Bispyribac Sodium 10% Sc। ये काफ़ी नामों से आती है। इसकी यदि हम डोज की बात करें या मात्रा की बात करें तो आपको लगभग 70 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है किसान भाइयों, और लगभग 100 से 120 लीटर पानी लेना है किसान भाइयों। यानी 70 एम एल दवाई को आप लगभग 100 से 120 लीटर पानी में लगा सकते हैं किसान भाइयों। तो ये खरपतवार आपकी धान की फसल से सभी प्रकार के सक्रिय पत्ती वाले खरपतवार हैं उन्हें आसानी से सुखा देगा किसान भाइयों। और यदि आपकी धान की फसल में चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार हैं, जैसे मोथा खरपतवार है या किसी प्रकार का भी चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार है, तो आपको इसके अंदर ऐड करना है किसान भाइयों। एक प्रोडक्ट आता है जिसके अंदर दो टेक्निकल आते हैं, तो आपको इसके अंदर ऐड करना है किसान भाइयों। एक टेक्निकल आता है मैट सल्फ्रॉन मिथाइल 10% प्लस क्लोरोम्यूरान 10% डब्ल्यू। इसे आपको लेना है। इसकी यदि हम मात्रा की बात करें या डोज की बात करें, ये 8 ग्राम का पाउच आता है और 8 ग्राम का पाउच आपको लगभग एक एकड़ में लगाना है किसान भाइयों, यानी 120 लीटर पानी में आपको इसका इस्तेमाल करना है किसान भाइयों। ये दोनों दवाइयाँ किसान भाइयों आपको मार्केट से लेकर आनी है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों इसके लगाने के तरीके के बारे में। जब किसान भाइयों आप इसका इस्तेमाल करें तो आपकी जो ज़मीन है, जो आपकी फसल है, उसके अंदर पानी नहीं होना चाहिए और मौसम एकदम साफ होना चाहिए किसान भाइयों। और जब भी आप स्प्रे करें लगभग 10 बजे के बाद करें, यानी ओस में इसका स्प्रे ना करें किसान भाइयों। यदि आप ओस में इसका स्प्रे करेंगे तो जो kharpatwar nashak दवाई आप लगाएंगे ये आपकी फसल में अच्छे से काम नहीं करेगी किसान भाइयों। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। और इस दवा का प्रयोग करने के बाद किसान भाइयों आपको जो अपने धान की फसल की सिंचाई करनी है वो 36 घंटे के बाद करनी है और 40 घंटे से पहले पहले कर देनी है। और इस दवा को लगाने के बाद किसान भाइयों आपकी जो धान की फसल है उसके अंदर जो खरपतवार है वो लगभग 8 से 10 दिन में पूरी तरीके से सूख जाएंगे और आपकी जो धान की फसल है वो एकदम साफ हो जाएगी, अर्थात आपकी जो धान की फसल है वो एकदम खरपतवार मुक्त हो जाएगी किसान भाइयों। तो इस प्रकार से किसान भाइयों आप अपने धान की फसल में 15 से 40 दिन के बीच इन दवाइयों का प्रयोग कर सकते हैं और अपने धान की फसल से सक्रिय और चौड़ी दोनों ही प्रकार के खरपतवारों को सुखा सकते हैं, जला सकते हैं और अपनी धान की फसल को खरपतवार मुक्त कर सकते हैं। यदि किसान भाई आपको किसी अन्य फसल के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, video पसंद आया हो तो video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.